Jammu-Kashmir के अनंतनाग में मुठभेड़ की खबर ने देश को हिलाकर रख दिया और अब शहीदों की शहादत को आज पूरा देश नमन कर रहा है। आतंकी ये मुठभेड़ रही जिसमें कर्नल, मेजर और डीएसपी शहीद हो गए। अब परिवार वाले रो रहे हैं, साथ ही साथ श्रद्धांजलि दे रहे हैं शहीदों को और एक एक तस्वीर जो है वो कलेजे को चीर देने वाली है। जो तस्वीरें सामने आ रही हैं वो तस्वीरें भी आपको दिखाएंगे। इस बीच आप जानिए, Major Ashish धोनिक, Colonel Manpreet Singh और DSP Humayun bhat इस मुठभेड़ में शहीद हो गए। एक एक करके उन सभी की तस्वीरें आप टेलीविजन स्क्रीन पर देख रहे हैं। Colonel Manpreet Singh उन्नीसवीं Rashtriya Rifles में तैनात थे। कर्नल मनप्रीत कमांडिंग ऑफिसर के पद पर तैनात थे। देश के नेताओं ने शहीदों को नमन किया है, उनकी शहादत को सलाम किया जा रहा है। देश के वीर सपूतों को श्रद्धांजलि दी जा रही है। ये जो तस्वीरें हैं परिवार वालों के लिए, अब यही तस्वीरें बस एक याद की तरह रह गई हैं। देश के लिए शहीद हो गए ये तीन ऑफिसर्स। Jammu-Kashmir के अनंतनाग में ये मुठभेड़ हुई, आतंकियों के साथ मुठभेड़ हुई। अनंतनाग मुठभेड़ में शहीद Colonel Manpreet Singh के रिश्तेदार वीरेंद्र गिल ने बताया कि शहीद Colonel Manpreet Singh बेहद अच्छे इंसान थे। अपने बेहतरीन काम के लिए, डेडिकेशन के लिए उन्हें सेना मेडल भी मिला था।
बस यही मैं कॉर्डन में हूँ, मैं बाद में बात करूँगा शाम को।
इतनी सी बात हुई।
इतनी बात हुई बस, सिर्फ थर्टी थर्टी थ्री सेकंड।
और वो उसके बाद आपको कब पता चला?
उसके बाद ढाई तीन बजे तीन बजे के बाद मेरे पास फ़ोन आया भी वो इंजर्ड हो गए। तभी हमने कोशिश की, एयरपोर्ट पे भी गए, लेकिन हमारी सुबह की फ़्लाइट है, हम देखते हैं जैसे भी अगर वहाँ पहुँच पाए या उनको जैसे भी मिलिट्री वालों से बात होगी हम आपको
उनकी पत्नी को मालूम है इसके बारे में?
मालूम नहीं है। हमने पार्सली उनको बताया भी इंजर्ड हो गए और जैसे ही अब कोशिश है हमारी भी रात निकले कम से कम सुबह।
थोड़ा सा कर्नल साहब के बारे में बता दीजिए, आप जानते थे कैसा उनका जज्बा था देश सेवा के प्रति?
बहुत ही बहुत ही अच्छे इंसान थे वो, बहुत ही मतलब मैं उनके पास जाता रहता था और पिछले साल उनको अपने कार्यों की वजह से सेना मेडल भी मिला और उनको मेरी तरफ से सलाम। और आज के।
अब जो परिवार वाले हैं, रिश्तेदार हैं, वो अलग अलग तरीके से याद कर रहे हैं। परिवार पर मानो दुखों का पहाड़ टूट पड़ा है। अजय चांडियाल इस खबर को लेकर ज्यादा अपडेट दर्शकों तक पहुंचाएंगे। अजय, इस वक्त सिर्फ परिवार वाले गमगीन नहीं है, बल्कि देश जब जब इस खबर को देख रहा है, उनके फोटोग्राफ्स देख रहा है, तो कलेजा जैसे चिर रहा है। ये बड़ा दुखों का पहाड़ देश पर टूटा है। लेकिन लोग ये भी पूछ रहे हैं कि इस शहादत का बदला कब और कैसे लिया जाएगा, अभी इंतजाम क्या है, साथ ही साथ इन तीनों के ही अंतिम संस्कार को लेकर जानकारी क्या है।
देखिए, बिल्कुल आप सही कह रही हैं। जिस तरीके से ये हुआ है उसके बाद कहीं ना कहीं देश भर में गम का माहौल है, मगर उसके साथ साथ गुस्सा भी है। गुस्सा इसलिए कि किस आ, कब जो है देश अब ये पूछ रहा है कि आखिरकार कब इस आतंक पर अंकुश लगेगा, कब आ, पाकिस्तान जो आतंक के लिए जिम्मेदार है उस पर कार्रवाई होगी, क्योंकि जब तक एक बड़ा प्रहार पाकिस्तान पर नहीं किया जाएगा तब तक आतंकवाद खत्म नहीं हो सकता है। यही वजह है कि देश में गुस्सा है और देश ये मांग कर रहा है। वहीं अगर आपको बता दूं कि आ, आ, इस ऑपरेशन की, तो ऑपरेशन में आ, Colonel Manpreet Singh हो, आशीष हो, Major Ashish हो, या फिर deputy S P Jammu Kashmir police के जो हैं आ, उनकी अगर बात की जाए हुमायूं भट्ट, आ, ये सब जो है इनके सारे परिवार जो है उनके लिए दुख की घड़ी है। मगर उसके साथ साथ ये गौरव भी आ, आ, कहीं ना कहीं गौरवान्वित भी हैं, क्योंकि देश के लिए शहीद होना किसी आम शख्स के लिए मुमकिन नहीं है। आपको बता दूं कि कर्नल मनप्रीत जो हैं उन्होंने उन्हें सेना मेडल भी अपनी बहादुरी के लिए, अपने कार्यों के लिए पहले मिल चुका है और लगातार इस ऑपरेशन में जहां पर इनकी शहादत हुई है ये फोरफ्रंट पे खड़े थे और उस फॉरवर्ड इलाके में जहां पर आतंकी छुपे थे वहां पर जाकर उस Encounter की, उस ऑपरेशन की समीक्षा कर रहे थे अपने बाकी साथियों के साथ। मगर अचानक से आतंकी जो जंगल में छुपे थे उन्होंने फायरिंग की और अचानक जो है जब आतंकी बाहर निकले उसमें इन्हें और इनके बाकी साथियों को जो है वो गोली लग गई और कई गोलियां इनके शरीर में जो है वो मिली हैं। वहीं अब इस पूरे इलाके को जो है वो घेर लिया गया है। दो आतंकी, जिसमें एक जुबेर नाम का आतंकी भी शामिल है, पाकिस्तानी कमांडर भी शामिल है, इनको मार गिराने के लिए लगातार जो है वो कवायद चल रही है। जो सूत्रों से जानकारी मिल रही है, साउथ कश्मीर में बड़ी तादाद में पाकिस्तानी आतंकियों की मौजूदगी की खबर जो है वो मिल रही है। माना यह जा रहा है कि एल ओ सी के पार से जो घुसपैठ हुई है उसके बाद आतंकी जंगल के इलाकों में, चाहे वो राजौरी हो, पुंछ हो या फिर ये साउथ कश्मीर का इलाका हो, यहाँ छुपे हुए थे और यहीं पर अलग अलग इलाकों में लगातार इनपुट मिल रहा था। आप देखिए, पहले राजौरी में एक, एक मुठभेड़ चल रही थी जिसमें दो आतंकियों को मार गिराया और उसके बाद जो है अचानक से अनंतनाग में जो ऑपरेशन चल रहा था उसमें आतंकियों की मौजूदगी जो है वो कंफर्म हुई, जिसमें ये Encounter शुरू हुआ।
हम्म
तो पूरे इलाके को घेरा गया है, अतिरिक्त सुरक्षा बलों की तैनाती की गई है, जंगल के इलाके में छुपे हैं आतंकियों को जल्द मार गिराया जाएगा, इस चीज की उम्मीद जो है वो जताई जा रही है। अब।
चाहे Major Ashish हो, कर्नल मनप्रीत हो या फिर DSP Humayun bhat हो, अभी ये जो तस्वीरें टीवी स्क्रीन पर चल रही हैं उनमें मुस्कुराहट है, उनमें एक जज्बा है और इन तस्वीरों को देखकर यकीन अभी भी नहीं हो रहा कि ये सभी शहीद हो चुके हैं और परिवार इस दुख को अब झेल रहा है। साथ ही साथ ये पूछ रहा है कि शहादत का बदला कब तक और कैसे लिया जाएगा। आज नजर आप रखिएगा, चूंकि आज धीरे धीरे करके जो तस्वीरें सामने आएंगी अंतिम संस्कार की वो भी अपने दर्शकों तक पहुंचाएंगे। अभी के लिए आपका शुक्रिया।